श्रद्धा के बहाने सोनाक्षी सिन्हा पर लोग निशाना क्यों साध रहे हैं? श्रद्धा मर्डर केस क्या है, आइए जानते हैं और इसका सोनाक्षी सिन्हा से क्या लेना देना है। दिल्ली में हुए श्रद्धा मर्डर केस से सनसनी फैल गई है। उसके लिव इन पार्टनर ने छह महीने पहले हत्या के बाद आरी से सबके 35 टुकड़े कर दिए थे। श्रद्धा एक डेटिंग ऐप के जरिए उसकी मुलाकात aftab poonawalla से हुई थी। दोनों कथित रूप से एक दूसरे से प्यार करते थे, लेकिन उसका परिवार इस रिश्ते के खिलाफ था। अपने परिजनों से बगावत करके श्रद्धा ने आफ्ताब से शादी करने का फैसला कर लिया। दोनों मुंबई से दिल्ली चले गए ताकि उनके बीच कोई बाधा ना बन सके, लेकिन यहाँ आने के बाद आफ्ताब बदल गया। वो दूसरी लड़कियों के साथ संपर्क में रहने लगा। इसे देख श्रद्धा ने जब उस पर शादी का दबाव बनाया तो उसने उसकी हत्या कर दी। सबको आसानी से ठिकाने लगाने के लिए उसके बत्तीस टुकड़े टुकड़े कर दिए। चूंकि सोनाक्षी अभिनेता zaheer iqbal से प्यार करती हैं, उनसे बहुत जल्द शादी रचाने वाली हैं, इसलिए लोग उनके ऊपर निशाना साध रहे हैं। एक तरफ से उनको चेताने की कोशिश कर रहे हैं कि वो वक्त रहते संभल जाएं, वरना उनका हाल श्रद्धा जैसा होगा। इतना ही नहीं, लोग हिंदी फिल्म इंडस्ट्री से कई उदाहरण भी दे रहे हैं। यह कहा जा रहा है कि मुस्लिम अभिनेता हिंदू अभिनेत्रियों से शादी करके उनका शारीरिक शोषण करने के बाद छोड़ देते हैं। आमिर खान ने दो शादियां की, दोनों ही हिंदू लड़कियां हैं। आमिर उनसे तलाक ले चुके हैं। इसी तरह सैफ ने अभिनेत्री अमृता सिंह से शादी की थी, लेकिन उन्होंने भी तलाक लेकर करीना कपूर से शादी कर ली। सोहेल खान भी अपनी पत्नी सीमा सचदेव से तलाक ले चुके हैं। इन तीनों अभिनेताओं का हवाला देते हुए लोग सोनाक्षी सिन्हा से कह रहे हैं कि वो ज़ाहिर से शादी ना करें। हालांकि शाहरुख खान और गौरी छिब्बर की शादी बॉलीवुड में एक मिसाल की तरह है। दोनों इकतीस साल से खुशी-खुशी साथ में रह रहे हैं।